नमस्कार दोस्तों, मैं Dheeraj कुमार और electricalcomedy में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों ये transformer है जिसमें ये लाल वायर हैं, ये हमारे मेन सप्लाई के हैं और ये हमारा 12 वोल्ट का है और ये ज़ीरो है और ये 12 वोल्ट का है। तो ये बारह ज़ीरो बारह और 2ampere का transformer है। तो इससे मैं आपके लिए आज battery charger बनाकर दिखाऊंगा और motor आपकी नहीं चलती है तो motor भी चलाकर दिखाऊंगा और इससे light भी जलाकर दिखाएंगे। तो सारा कुछ। और दोस्तों इसकी मैं सेफ्टी कवर भी बनाऊंगा। तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, इसकी जो मेन सप्लाई है वहाँ पर मैं और अपनी केबल को जॉइंट कर दूंगा और यहाँ पर आपको टेप लगा देना है ताकि शॉर्ट नहीं लगे आपके लिए, ठीक है, करंट लग सकता है। और अब आपके लिए यहाँ पर मीटर को मैंने डीसी 200 वोल्ट पर सेट किया है और यहाँ पर प्लस पर लगाया और जो हमारा नीला तार है उसको ज़ीरो भी बोल सकते हैं हम, ग्राउंड भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पर 12 वोल्ट ज़ीरो आ रही है तो वो बिल्कुल ठीक है। और दूसरे पर हम लगा रहे हैं तो 12 वोल्ट एक दो यहाँ पर दिखा रहा है। अब उसके बाद में अब हम करेंगे क्या, तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपके लिए ऐसे ही चला कर दिखाता हूँ। तो सबसे पहले मैंने motor का जो हमारा माइनस वाला सिरा है वो मैंने इस पर जॉइंट कर दिया है और यहाँ पर मैं जैसे इसको टच कर रहा हूँ तो इसमें दोस्तों स्पार्किंग तो हो रही है लेकिन motor हमारी नहीं चल रही है, सिर्फ motor हमारी वाइब्रेशन कर रही है और आपकी भी ये वाइब्रेशन ज़रूर करेगी ऐसा। तो इसको हम चलाने के लिए दोस्तों या battery charger बनाने के लिए या light जलाने के लिए तो यहाँ पर मैं दो डायोड लूँगा। तो जो ये जो डायोड हैं इनकी वैल्यू है चौवन जीरो दो, ये डायोड हैं। यहाँ पर आप चौवन जीरो आठ भी ले सकते हो या तिरपन निन्यानवे भी ले सकते हो या चार हज़ार सात भी ले सकते हो। और ये जो डायोड होते हैं इसकी जो पट्टी वाला सिरा होता है ये पॉजिटिव होता है और जिधर बना पट्टी का होता है वो माइनस होता है। तो यहाँ पर ये जो पीले पीले हमारे तार हैं ये 12 वोल्ट के हैं दोनों और इन तारों पर इस डायोडों को हम लगा देंगे जो हमारे पास ये डायोड हैं। और उसके बाद में ये मैंने दोस्तों लगा दिए हैं बिल्कुल। और आपको याद रखें बिल्कुल कि एक ही दिशा में ये डायोड लगानी है और जिधर को ये पट्टी पट्टी वाले सिरा हैं इन दोनों को जॉइंट कर देना है। तो ये दोस्तों हमारा एक तरह का ये 12 वोल्ट से 24 वोल्ट हो गया है, ठीक है। तो अब हमने यहाँ पर डायोड लगा दिए हैं और दोनों पट्टी वाले सिरा को जॉइंट कर दिया है। और अब मैं यहाँ पर मैंने पहले से ही लगा रखा था नीले तार पर जो ग्राउंड तार है motor का माइनस वाला, और यहाँ पर मैं इसको चला रहा हूँ तो देखते हैं। तो दोस्तों बिल्कुल जो है आपके सामने होगा, कोई फेक नहीं है और फेक को तो ये समझ लो फेंक ही दो उठाकर। तो यहाँ पर मैं जैसे इसको टच कर रहा हूँ तो दोस्तों हमारा यहाँ पर कूलर पूरी तरह से चल रहा है। अभी थोड़ा सा टच हुआ था और यहाँ पर ये पूरी तरह से लग चुका है। तो यहाँ पर ये मेरा कूलर जो है बहुत ही बढ़िया तरह से चल रहा है और दोस्तों फुल स्पीड में ये चल रहा है। और उसके बाद में अब हम करेंगे क्या कि यहाँ पर ये दोस्तों चल चुका है और इन वायरों को हम बिल्कुल कर लेंगे। और ये दोस्तों आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, लेकिन अभी बहुत कुछ बाकी है वीडियो के अंदर, तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखें। तो यहाँ पर मैंने एक पीवीसी पाइप को और बिल्कुल प्रेस की सहायता से और ये दोस्तों बिल्कुल हीट कर लिया था और इसका मैंने बॉक्स बना लिया है बिल्कुल इसी के नाप का। आपके पास जो transformer है उसके आप नाप का बॉडी बना सकते हो। और पीछे हमने दो होल कर दिए हैं जिसमें नट बोल्ट हमारे कसे जाएंगे। तो यहाँ पर इस बॉडी के अंदर और transformer को रख देंगे। और दोस्तों ये मैं क्यों बना रहा हूँ, क्योंकि ये देखने में भी कुछ अजीब सा लगेगा और आपकी तारीफ़ भी होगी हल्की सी। तो डायोडों को ये सभी और यहाँ पर जो हमारी केबल थी वो मैंने हल्की सी बढ़ा ली है अलग से। और ये जो हमारा नीला तार है और ये मैंने हरे में जॉइंट कर दिया है, तो ये हमारा माइनस है और ये जो लाल तार है ये हमारा प्लस है। तो अब इसका ये ऊपर वाला कैप है और इस कैप को हम लगाएंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे दोस्तों, ये जो डायोड हैं ये उधर उधर जा सकते हैं या transformer से जब वाइब्रेशन करेगा तो यहाँ पर मैं डबल टेप का यूज़ कर रहा हूँ। तो ये दोस्तों इससे क्या होगा कि ये जो हमारे डायोड हैं ये यहाँ पर चिपक जाएंगे और फिर ये हिलेंगे डुलेंगे नहीं बिल्कुल और नहीं बिल्कुल आवाज़ करेंगे। तो वो बहुत ही बढ़िया इसकी सेफ्टी है। तो मैं इसको यहाँ पर इनकी चिपका दूंगा। और दोस्तों यहाँ तक वीडियो आपको पसंद आ रही है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करो और आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें। दोस्तों इससे भी मस्त मस्त हम वीडियो बनाकर अब मैं आपके लिए दिखाता रहूँगा। तो ये जो मैंने दो हॉल किए थे तो यहाँ पर ये माइनस प्लस और दोस्तों बाद में आप लिख सकते हो अगर आप भूल जाएं या आपके पास दो एक ही कलर के वायर हैं तो बहुत से क्या करते हैं जिनके पास कलर कोड वायर नहीं होते हैं तो वो प्लस प्लस की जैसे केबल है तो वहाँ पर आप लिख सकते हैं कि वो माइनस कौन सा है और प्लस कौन सा है। तो यहाँ पर मैंने इसकी बॉडी को और चारों ओर से बिल्कुल पैक कर दिया है। और दोस्तों अगर एक या दो एम एम अगर आपका फालतू दिखे तो आपके लिए क्या करना है, सबसे पहले एल पी की सतह से इसको पूरी तरह से चिपका लेना है और याद रखिएगा आपका हाथ नहीं टच हो। और ये जो हमारी निकली हुई हैं और इनको हम रेती से या रेगमाल से किसी चीज़ से घिस देंगे। और दोस्तों इतना घिसना है कि बिल्कुल फिनिशिंग आ जाए। वैसे आप बिल्कुल अपने नाप का ही इंच काटें, ये नहीं है कि एक दो इंच ज़्यादा कर दिया तो उसकी फिनिशिंग नहीं आएगी। तो यहाँ पर मैंने इसको बिल्कुल घिस कर रेडी कर दिया है। और दोस्तों अब मैं आपके लिए दिखा दूँ बिल्कुल जो है आपके सामने है कि मैंने सबसे पहले बोर्ड में इसको लगा दिया है और अब इसके जो माइनस और ये प्लस हमारे निकल कर आए हैं तो यहाँ पर आप लिख भी सकते हो। तो इसमें माइनस वाला जो तार है हमारा वो सफ़ेद है और प्लस वाला ये है। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा कूलर जो है ये पूरी तरह से चल चुका है। और इसी प्रकार से आप बैटरी भी चार्ज कर सकते हो, मोटरसाइकिल की जो होती हैं, बाइकों में जो लगती हैं बारह वोल्ट की। तो दोस्तों ये बारह वोल्ट का ऑल इन वन यही वर्क करेगा। और ये मैंने कूलर कैसे बनाया है तो लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ पर जाकर आप देख सकते हो। जब तक चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।